अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। जी तो आज मैं आपके साथ चाइनीज़ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ विद सम देसी तड़का, क्योंकि हम प्योर चाइनीज़ बिल्कुल नहीं खा सकते, थोड़ा सा फीका होता है, तो उसको तीखा बनाने के लिए मैंने कुछ देसी टच दी है। जी तो मैं बना रही हूँ आज chicken Shashlik with fried rice. Video पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक comment एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलें जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं चिकन की मैरिनेशन करूँगी। चिकन मैरिनेट करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है two tablespoon soya sauce, half teaspoon लहसुन एंड अदरक पेस्ट ले लिया है, हाफ टी स्पून salt ऐड कर रही हूँ, half teaspoon red chilli powder add कर रही हूँ। वैसे तो इसमें salt एंड ब्लैक पेपर ही ऐड होता है, बट मैं थोड़ा सा तीखा करने के लिए इसमें Red Chilli Powder ऐड कर दिया है। एंड हाफ टी स्पून यहाँ पर मैंने black pepper powder ऐड कर दिया है। अब इन सबको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। अच्छा जी, तो यहाँ पर मैं Boneless chicken यूज़ कर रही हूँ। दो पीस चिकन के लिए थे मैंने चिकन फिलेट के एंड उन्हें क्यूब शेप में कटिंग कर ली है। तो अभी इसे इसके साथ मिक्स कर दूंगी एंड इसे मैरिनेट कर लूँगी आधे घंटे के लिए। थर्टी मिनट्स हम इसको मैरिनेट करेंगे। आमतौर पर जो चाइनीज़ होता है उसमें जस्ट नमक एंड ब्लैक पेपर ही यूज़ होती है, बट मैंने इसको थोड़ा सा तीखा करने के लिए रेड चिली का भी यूज़ कर दिया है। अच्छा जी, तो ये कलरफुल सी वेजिटेबल्स हैं जो कि हम इसमें यूज़ करेंगे। शिमला मिर्च ली है मैंने, प्याज ली है, tomato ली है। शिमला मिर्च जो है वो मैंने येलो एंड ग्रीन दो कलर की ली है, आप एक कलर की भी यूज़ कर सकते हैं। एंड इन्हें क्यूब शेप में कटिंग कर ली है। तो अभी हम सॉस रेडी करने के लिए tomato ले रही हूँ मैं। एक tomato को इस तरह से कट लगा लिया है। एक ही टमाटर लिया मैंने क्योंकि ये बड़े साइज़ का था। छोटे टमाटर हैं तो आप दो भी ले सकते हैं। उबलते हुए पानी में इसमें मैं ऐड कर दूँगी। एक मिनट एक साइड अच्छे से बॉईल करूँगी, देन साइड चेंज कर दूँगी एंड दूसरी साइड बॉईल कर लूँगी। एंड इसे ठंडा होने के लिए भी मैं साइड पे रख दूँगी। तब तक के लिए हम मैरिनेट किया हुआ जो चिकन है वो फ्राई करते हैं। oil ऐड कर लेंगे एक पैन में एंड इसमें चिकन ऐड कर देंगे एंड इसे कुक करना स्टार्ट कर देंगे। फ्लेम जो है वो मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। तो जब तक चिकन कुक हो रहा है, tomato जो है हमारा ठंडा हो चुका है। इसे अभी हम छिलका इसका उतार लेंगे। अच्छे से इसका छिलका उतार लेना है एंड इसे जो है वो छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। काटने के बाद इसे हम ग्राइंडर में ऐड करेंगे एंड इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने tomato प्यूरी जो है वो रेडी कर ली है सॉस के लिए। साइड पे कर देंगे इसे। अभी हम चिकन की तरफ वापस चलते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा चिकन जो है वो हमारा कुक हो चुका है। अभी टेन मिनट्स तक मैंने इसे अच्छे से कुक कर लिया। टेन मिनट में ये बहुत अच्छे से फ्लेवरफुल सा कुक हो गया। अभी जो वेजिटेबल्स कट की हुई थी वो ऐड कर दूंगी। याद रहे कि chicken Shashlik बनाते हुए हमेशा जो वेजिटेबल्स हैं वो आपने क्यूब शेप में कटिंग करके ऐड करनी है। मिक्स कर देंगे इसे एंड फाइव मिनट तक इसे भी अच्छे से कुक करेंगे। फ्लेम जो है वो मीडियम ही रखनी है। मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से हम कुक कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर कितना प्यारा, कितना मज़े का कलर आ रहा है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल ये नज़र आ रहा है। After five minutes flame off कर देंगे। टोटल फिफ्टीन मिनट्स में हमारी रेडी हो चुकी हैं। वेजिटेबल्स पैन में से निकाल लेंगे एंड इसी पैन में हम two tablespoon oil add कर देंगे। Half teaspoon garlic paste add कर दी है। गार्लिक को मैं अच्छे से सौटे कर लूँगी। Then अभी जो tomato प्यूरी बनाई हुई थी वो ऐड कर दूँगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। Then हम इसमें chilli paste ऐड करेंगे। One teaspoon chilli paste add कर दी है। Then अभी इसमें केचप ऐड कर देंगे। तो सॉस बनाते हुए tomato केचप बहुत ज़रूरी है ऐड करना। टू टेबल स्पून इसमें tomato केचप ऐड कर दी है। Two tablespoon soya sauce add कर दिया। अच्छे से इसको मैं मिक्स कर लूँगी। मैं ये सॉस अपने स्टाइल से बना रही हूँ, हर एक का अपना स्टाइल होता है, बट इस तरह से अगर आप सॉस बना के ऐड करेंगे शाशलिक में तो बहुत मज़ेदार बनेगी। तो यहाँ पर मैंने half teaspoon black pepper powder add कर दी है, हाफ टी स्पून salt ऐड कर दिया है, हाफ टी स्पून से थोड़े से कम Red Chilli Powder ऐड कर दिया, क्योंकि इस तरह से बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाना, तो अगर आप स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो Red Chilli Powder ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून चीनी ऐड की है। चीनी ऐड करने से सॉस का टेस्ट बहुत अच्छा डेवलप होता है। एक चुटकी येलो फूड कलर ऐड कर दिया, ज़्यादा नहीं ऐड करना, जस्ट एक चुटकी, इससे कलर बहुत अच्छा बन जाता है सॉस का। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Then हम इसमें अपनी फ्राई की हुई वेजिटेबल्स विद चिकन वो ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी एंड मीडियम फ्लेम पे इसे फाइव मिनट्स तक कुक कर लूँगी। तो ये देखिए कितने मज़े की हमारे chicken Shashlik रेडी हो चुकी है। स्पेशली सारा सॉस का कमाल है। इस सॉस के साथ आप बनाएंगे तो बहुत पसंद आएगी आप। अच्छा जी, तो यहाँ पर chicken Shashlik रेडी हो चुकी है। अभी हम Rice रेडी करते हैं। एक कढ़ाई में मैंने पानी ऐड कर लिया है, साथ ही चावल ऐड कर दूंगी। वन टीस्पून नमक डाल रही हूँ, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। चावल जो है वो मैंने डेढ़ से दो घंटा पहले भिगो के रख दिए थे, आप अपनी टाइमिंग के मुताबिक पहले से भिगो के रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून सिरका ऐड कर दिया। सिरका ऐड करने से चावल बहुत ज़्यादा खिले खिले बॉयल होते हैं, बिल्कुल भी नहीं जुड़ते हैं, बहुत ही अच्छा अच्छे से ये बॉयल हो जाते हैं। अच्छा जी, तो इनको बॉयल आना शुरू हो गया। अभी हम इनको बॉयल कर लेंगे, ओवर बॉयल नहीं करना है।
तो यहाँ पर चावल अच्छे से बॉयल हो चुके हैं, अभी इन्हें मैं ड्रेन कर लूँगी। कढ़ाई में देन ऑयल ऐड करूँगी। हाफ कप ऑयल ऐड कर लिया है मैंने। हाफ टी स्पून से मैं garlic paste ऐड कर दूँगी। थर्टी सेकेंड्स में गार्लिक को सौते कर लूँगी। तो ये वेजिटेबल्स हैं जो कि Rice में मैं यूज़ कर रही हूँ। शिमला मिर्च ली है, बंद गोभी ली है, गाजर ली है एंड हरा प्याज ली है। आप मटर भी ऐड कर सकते हैं जो आपको वेजिटेबल पसंद हो। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं गाजर ऐड करूँगी, वो इसलिए कि ये थोड़ी सी हार्ड होती है, टाइम लगता है गलने में, इसलिए मैं सबसे पहले डाल के अच्छे से इसको मैं फ्राई कर लूँगी। थ्री मिनट्स तक इसे अच्छे से हमने फ्राई कर लेना है। देन बाकी की जो वेजिटेबल्स हैं वो हम ऐड करेंगे। इससे क्या होगा कि ये पहले थोड़ी सी नरम हो जाएगी। अच्छा जी, तो आफ्टर थ्री मिनट्स बाकी की वेजिटेबल्स भी ऐड कर दी हमने। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं वन टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ। कुछ और कुछ भी फ़िलहाल ऐड नहीं करें, जस्ट नमक ऐड किया एंड अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। वन टू टू मिनट्स तक अच्छे से इसको फ्राई करूँगी वेजिटेबल्स को। देन इसमें मैं बॉईल किए हुए Rice ऐड कर दूँगी। One teaspoon black pepper powder sprinkle कर दूँगी। One and half tablespoon soya sauce add कर रही हूँ। इससे बहुत अच्छा टेस्ट बन जाता है, बहुत ही मज़े के Fried Rice बन जाते हैं। अभी इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बहुत सिंपल एंड बहुत ही मज़ेदार ये Rice बनते हैं इस तरह से एंड झटपट से बन जाते हैं, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। फिफ्टीन मिनट्स में आपके Rice जो है वो रेडी हो जाते हैं। अच्छा जी, तो ये अच्छे से मैं मिक्स कर लिए हैं। अभी लो फ्लेम पे मैं इन्हें कवर करके फाइव टू सेवन मिनट्स तक रख दूँगी। After five to seven minutes check करते हैं, बहुत ही अच्छे से एंड खिले खिले से हमारे Fried Rice रेडी हो चुके हैं।
जी तो अभी हम इन्हें डिश आउट करेंगे एंड सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए हम इन्हें सर्विंग प्लेट में ऐड करेंगे।
जी तो यहाँ पर fried rice with chicken shashlik ready हो चुका है। चाइनीज़ रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है, some desi touch. I hope recipe पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा एंड ट्राई कीजिएगा और मुझ मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर करने की कोशिश की है। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर लाइक का बटन प्रेस कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो खुश रहें, दूसरों को खुश रखें, मुझे तो हमें याद रखिएगा। आऊँगी एक नई एंड अमेजिंग रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।